तो मंगल अगर आपके Navamsha चार्ट में दूसरे भाव में स्थित हैं तो मंगल का प्रभाव दूसरे भाव में कैसा रह सकता है, इसके बारे में अभी हम बात करेंगे। इससे पहले प्रथम भाव के बारे में पिछले वीडियो में बात हो चुकी है। देखिए, मंगल अगर दूसरे भाव में स्थित है तो विवाह होने के पश्चात जब भी आप प्रॉपर्टी संबंधी कोई सौदा करेंगे, चाहे खरीदने का हो या चाहे बेचने का हो, उसमें आपको काफ़ी अड़चने आ सकती हैं, काफ़ी विवादों का सामना करना पड़ सकता है। आप अपनी पैतृक संपत्ति में ऐसा कुछ करेंगे तो आपको ज़्यादा दिक्कतें आ सकती हैं। मंगल यहाँ पर है तो वास्तव में आपका जो जीवन साथी आएगा वो धन को बहुत ज़्यादा आपके अपने प्रभाव में रखने वाला हो सकता है, या वो आपकी धन संपत्ति को बहुत अधिक अपने हिसाब से मैनेज करने का तरीका देखेगा। ऐसी कंडीशन में आपको काफ़ी बार संपत्ति से रिलेटेड झगड़ों का सामना करना पड़ सकता है। जीवन साथी के साथ अक्सर धन के मैनेजमेंट को लेकर समस्याएँ हो सकती हैं, संपत्ति को लेकर अक्सर मारपीट तक बातें जा सकती हैं। मंगल के इस स्थिति की वजह से नो डाउट आप विवाह होने के पश्चात ज़्यादा से ज़्यादा धन संपत्ति कलेक्ट करने की तरफ ध्यान देंगे। मंगल के इस स्थिति में आपको हमेशा ही कोई ना कोई ऐसा डर रहेगा जहां पर आपका कोई बहुत बड़ा अनावश्यक खर्चा हो जाएगा या अचानक से आपका किसी से कोई विवाद हो जाएगा। अपने सास ससुर के साथ भी कभी-कभी आपके रिलेशंस बहुत ज़्यादा बिगड़े हुए रह सकते हैं इस प्लेसमेंट की वजह से। ऐसा मंगल है तो वास्तव में जीवन साथी के माध्यम से और आपको जीवन साथी के आने के बाद भी काफ़ी ज़्यादा धन संपत्ति देता है, तो आपका जो मान सम्मान है, आपका जो रेस्पेक्ट है वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। आपकी जो फैमिली है उसमें आपकी रेपुटेशन बहुत ज़्यादा अच्छी हो सकती है या आपका जो एक स्टैंडर्ड है लाइफ का वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। पर ऐसा मंगल आपको बहुत ज़्यादा उग्रता प्रदान करेगा, कभी-कभी बहुत गलत डिसीजन लेने के लिए भी प्रेरित करेगा। ऐसे में आपको काफ़ी सारी समस्याएं आ सकती हैं। मंगल के इस स्थिति की वजह से आप कभी-कभी आपा खो देंगे और खुद पर नियंत्रण नहीं रख पाएंगे। इससे आपको रिश्तों में हमेशा ही दरारों का सामना करना पड़ेगा, अक्सर अपने जीवन साथी के साथ भी और बाकी के जो आपके फैमिली से जुड़े हुए रिश्ते हैं उनके साथ भी आपका बिहेव काफ़ी अलग हो सकता है। मंगल के इस स्थिति की वजह से आप हमेशा ही ज़्यादा से ज़्यादा धन संपत्ति अर्जित करने पर ध्यान देंगे। इसके लिए आप अपने आप को बहुत ज़्यादा फोर्स करेंगे और आपके करियर में कोई बहुत बड़ा बदलाव आने के चांसेस हैं या फिर आपका कोई ना कोई ऐसा बिजनेस सेटअप हो जाए विवाह होने के पश्चात जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा धन और संपत्ति अर्जित हो सके। ऐसा जातक थोड़ा मुंह फट ज़्यादा होगा, वो अपनी प्रतिक्रिया बहुत जल्दी दे देगा, तो दूसरों की भावनाओं को ठेस पहुंचाने की भी आप में एक प्रवृत्ति रह सकती है। इवन यहाँ पर अपने बच्चों के साथ आपका बिहेव कभी-कभी काफ़ी ख़राब रह सकता है। मंगल के इस स्थिति की वजह से ये दिखाता है कि आपका जब ओल्ड एज तक आप जाएंगे, लगभग 45 या 50 की एज तक जब आप क्रॉस करेंगे, ऐसी कंडीशन में उस समय आपके अपने संतान के साथ काफ़ी ज़्यादा विवाद हो सकते हैं धन संपत्ति के बंटवारे को लेकर।
मंगल की ये स्थिति आपको ज़्यादा से ज़्यादा धनवान बनने की तरफ प्रेरित करेगी और वो जो आप धनवान बनेंगे या जो आप बहुत ज़्यादा रिच बनेंगे उसकी वजह से आपका मान सम्मान कितना है, आपकी रेस्पेक्ट कितनी है, ये सब लाने के लिए मंगल यहाँ पर प्रभावी तरीके से काम करेगा। पर यहाँ आपको अपने आप को काफ़ी नियंत्रण में भी रखना पड़ेगा, आपको कभी भी घमंड नहीं करना है। अब मंगल एक बहुत ही फायरी एनर्जी है, फायरी एनर्जी होने की वजह से हमेशा धन संपत्ति अर्जित करने में आप हमेशा ही आगे रहेंगे। आप इवन दूसरों के साथ बहुत ज़्यादा कंपटीशन भी कर सकते हैं। मंगल के इस स्थिति की वजह से आपकी आर्थिक स्थिति में काफ़ी उतार चढ़ाव भी आ सकते हैं। कभी-कभी आप अपनी गलतियों की वजह से धन संपत्ति खो सकते हैं या कोई ऐसा बहुत बड़ा खर्चा कर सकते हैं या आपके साथ कोई ऐसा फ्रॉड हो सकता है जिसमें बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत आ सकती है, आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी अर्निंग्स खो सकते हैं। मंगल की ये स्थिति वास्तव में आपके करियर को बहुत हद तक प्रभावित करेगी, आपके नेचर को, आपके बात करने के स्टाइल को काफ़ी प्रभावित करेगी। इसके साथ साथ आपके फैमिली रिलेशंस, फैमिली रिलेशंस की अगर बात करी जाए तो ऐसा मंगल आपको हमेशा अपनी फैमिली पर प्रभावित तरीके से नियंत्रण रखने के लिए प्रेरित करेगा और ऐसे में कभी-कभी जीवन साथी और उनकी फैमिली के साथ काफ़ी सारी अड़चनें आपको आ सकती हैं। ऐसा मंगल अगर बहुत ही अच्छी स्थिति में है तो जीवन साथी के माध्यम से धन और संपत्ति बहुत ज़्यादा लेकर आ सकता है। वास्तव में आप कभी-कभी अपनी धन संपत्ति का बहुत ज़्यादा दिखावा भी कर सकते हैं, मैरिज से पहले भी और मैरिज के बाद भी। तो ऐसा मंगल आपके धनवान होने, आपके बहुत संपत्तिवान होने में एक बहुत बड़ा योगदान दे सकता है।